सत्य खबर देखे नारे सारे दर्सकान राम राम अर इप चैनल पर आए गए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो और या गंटी भी बजा दियो भारत देश भी अजब गजब है अब आप सोच रहे हैं कि ये अजब गजब का क्या मतलब है हम कहना चाते हैं कि इस देश में कई अनसुलजे रहसे हैं जो एक बार देखने पर खुद की आँखों पर भरोसा नहीं होता है अब एक ऐसा ही मामला भगवान हनुमान जी को लेकर आया है आप इन तस्वीरों को देखके खुद सोच में पढ़ जाएंगे कि हनुमान जी यहां तो साक्षट प्रकट हो गई जिरह आप भी इस विशाल काय परवत को देखिए और इसमें आपको हनुमान जी नजर आएंगे हनुमान जी ने अपने ये साक्षा दर्शन चमोली जिले में इस्तित बड़ा गाउं और धाक के बीच दिये हैं बता दें कि बद्रिनाथ धाम से 14 किलोमेटर दूर सतो पंथ जाने वाले मार्ग में पहाड़ी पर हनुमान जी की ये आकरिती उभर के आई है और अब ये इस्तान आस्ता का केंद्र बन चुका है बताया जा रहा है कि जब भविशे में बद्रिनाथ की यात्रा पून रूप से खुल जाएगी तब इस जगह पर श्रधालो भगवान हनुमान जी के दर्शन कर सकेंगे वहीं पुराणों के मुताबिक इस पवित्र इस्तान को लेकर श्रधालो भगवान हनुमान की कई कहानिया बताते हैं इस जगह को लेकर बताया जा रहा है कि जब पांडव पुत्र भीम नदी पार करने के लिए जा रहे थे तब उन्हें सुभा हो गई थी और उन्होंने ही जल्द बाजी में इस जगे पर इस पत्थर को रख दिया था जहां पर भीम के हाथों के नुशान भी देखने को मिलते हैं वहीं इस आकरटी को लेकर भूवे ज्ञानिकों की माने तो जलवायो में आने वाले परिवर्थन के कारण इस तरह का बदलाव देखने को मिलता है लेकिन जो आसपास के लोग है उनका कहना है कि इस तरह क्या क्रटी पहले बार देखी गई है इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि अधिकांशे समय से ये पहड़ी बर्फ से जगी हुई रहती है जिसके कारण यहाँ पर बनी हुई आकरती बर्फ से नीचे छुपी रह ज़ाती है कहा बनी हैं कहानिया बता रहे हैं सीमान चेत्र वंट के अंतरकत आता है हनमान सिला Ły Better दन पहले यहाँ पर बगत जनों ने यहाँ पर उत्एगान से इसके बहन कर दिया है देख सकते हैं यहाँ पर लोग चड़ावा पी करते हैं लोग यहाँ पर आते भी हैं दूर दूर से इसको देखने के लिए कही रहसे महीं बातें यहाँ बार देखने को मिलती है उत्राखन चमूली जिले से देखिए नभीन भंडारी की एक खास रिपोर्ट आप देख रहे हैं सत्य हबर सत्य सतीत बेबार